स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study seekers में। आज हम डिस्कस करेंगे 23 मई 2022 के महत्वपूर्ण currentAffairs और इसके साथ ही लास्ट में हम प्रीवियस डे के रिवीजन्स भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, किस राज्य सरकार ने विधवा प्रथाओं को रोकने के लिए सर्कुलर जारी किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए महाराष्ट्र ने। बात करें महाराष्ट्र से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों की तो महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है। महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं। महाराष्ट्र के फोक डांसेज हैं Lavani dance, Dhangari Gaja dance, Koli dance तथा तमाशा डांस। महाराष्ट्र के फेस्टिवल्स हैं Gudi Padwa festival, Ganesh Chaturthi festival, Ellora festival, Kala Ghoda art festival. Maharashtra के नेशनल पार्क हैं Chandoli national park, Gugamal national park, Andhari national park, Pench national park, Tadoba national park तथा नवेगांव नेशनल पार्क। बात करें महाराष्ट्र से हाल ही के currentAffairs की तो महाराष्ट्र में भारत का पहला एग्री एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन सेंटर खोला गया है। महाराष्ट्र में जेल टूरिज्म शुरू किया गया है। महाराष्ट्र में हेरिटेज ट्री प्रोग्राम चलाया गया है। भारत का पहला roof top drive in theatre Maharashtra में खोला गया है। पुणे में स्थित आर्मी स्पोर्ट इंस्टीट्यूट का नाम नीरज चोपड़ा के नाम पर रखा गया है। महाराष्ट्र में मिशन वात्सल्य चलाया गया है। महाराष्ट्र ने यूएनईपी के साथ मिलकर माझी वसुंधरा कार्यक्रम चलाया है। हाल ही में महाराष्ट्र में पहली वाटर टैक्सी शुरू की गई है। महाराष्ट्र ने एस्ट्रो टूरिज्म को बढ़ाने के लिए हर जिले में टेलीस्कोप की स्थापना की है। भारतीय आर्मी और महाराष्ट्र पुलिस ने सुरक्षा कवच अभ्यास चलाया है। महाराष्ट्र ने जेल में बंद कैदियों को लोन देने के लिए जीवला अभियान चलाया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में किस राज्य में सांप की एक नई प्रजाति खोजी गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी मिजोरम में। इस सांप का नाम रखा गया लेनरू मुरलीन। यह सांप मिजोरम के मुरलीन नेशनल पार्क में खोजा गया है। बात करें मिजोरम से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों की तो मिजोरम की राजधानी आइजोल है। यहाँ के मुख्यमंत्री जोरमथंगा हैं। यहाँ के गवर्नर हैं हरी बाबू खम्भमपति। मिजोरम के फोक डांसेज हैं Cheraw dance, Khullam dance, Chheihlam dance, Solkhiye dance तथा बम्बू डांस। मिजोरम के फेस्टिवल हैं चपचार कोट फेस्टिवल, मीम कोट फेस्टिवल तथा पवल कोट फेस्टिवल। मिजोरम का नेशनल पार्क है मुरलीन नेशनल पार्क तथा फंगफुई नेशनल पार्क। बात करें मिजोरम से हाल ही के currentAffairs की तो मिजोरम में थेंजॉल गोल्फ रिजॉर्ट खोला गया है। मिजोरम शीर्ष पर है खुशहाली रिपोर्ट 2022 में। मिजोरम का दक्षिण मोवियांग गांव पहला ओडीएफ प्लस गांव बना है। मिजोरम में डंपा टाइगर रिजर्व स्थित है। मिजोरम में ब्लू माउंटेन्स स्थित है। मिजोरम में चकमा और कुकी जनजाति पाई जाती है। पूर्वोत्तर भारत का पहला रेसिंग ट्रैक मिजोरम में खोला गया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने आग बुझाने के लिए दो रोबोट फायर फाइटर की तैनाती की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी दिल्ली ने। बात करें दिल्ली से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों की तो 1911 में दिल्ली को भारत की राजधानी घोषित किया जाता है। दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। हाल ही में दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर अनिल बैजल ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। बात करें दिल्ली से हाल ही के currentAffairs की तो दिल्ली पुलिस ने ऑपरेशन सजग चलाया है। दिल्ली ने one stop e vehicle website launch किया है। दिल्ली मेट्रो ने भारत का पहला यूपीआई आधारित कैशलेस पार्किंग शुरू किया है। दिल्ली में तमिल अकादमी की स्थापना की गई है। दिल्ली में ओलंपिक बीथी या ओलंपिक बुले बोर्ड योजना चलाई गई है। भारतीय रेलवे द्वारा भारत का सबसे बड़ा कुश्ती अकादमी दिल्ली में खोला गया है।
दिल्ली में बिजनेस ब्लास्टर प्रोग्राम चलाया गया है। भारत का पहला इको वेस्ट पार्क दिल्ली में खोला गया है। दिल्ली के स्कूल में स्कूल हेल्थ क्लिनिक की स्थापना की गई है। ई ऑटो को खरीदने के लिए दिल्ली सरकार ने माई ईवी पोर्टल शुरू किया है। दिल्ली के स्कूलों में हॉबी हब की स्थापना की गई है। दिल्ली में मालचा महल स्थित है। दिल्ली में मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना शुरू किया गया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस मंत्रालय ने museum of India app launch किया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, संस्कृति मंत्रालय ने। इसके मंत्री हैं जी किसान रेड्डी। बात करें हाल ही में लॉन्च हुए ऐप्स की, तो डिजिटल सांसद ऐप को लॉन्च किया है ओम बिरला ने, सारथी ऐप को लॉन्च किया है सेबी ने, वाई ब्रेक ऐप को लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने, सिटीजन टेली लॉ मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है किरण रिजिजू ने, प्रूफ ऐप लॉन्च किया है मनोज सिन्हा ने, call your cop app launch किया है नागालैंड पुलिस ने, किसान ऐप लॉन्च किया है आईटी रुड़की ने, ombudsman person app Giriraj Singh ने लॉन्च किया है, नाइट नेविगेशन ऐप असम ने लॉन्च किया है, दस चौंसठ करप्शन फ्री ऐप उत्तराखंड ने लॉन्च किया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किसके द्वारा माउंट एवरेस्ट पर विश्व का सबसे ऊंचाई पर मौसम केंद्र की स्थापना की गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, नेट जियो के द्वारा। बात करें माउंट एवरेस्ट की, तो माउंट एवरेस्ट महालंगूर श्रेणी का पार्ट है। इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट छियासी मीटर। नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जानते हैं। चीन में माउंट एवरेस्ट को चोमोलुंगमा के नाम से जानते हैं। उन्नीस सौ तिरपन में एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे ने पहली बार एवरेस्ट को फतेह किया था। उन्नीस सौ पैंसठ में अवतार सिंह चीमा पहले भारतीय बने थे जिन्होंने एवरेस्ट को फतेह किया था। उन्नीस सौ चौवन में बचेंद्री पाल पहली भारतीय महिला बनी थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को फतेह किया था। अरुणिमा सिन्हा पहली दिव्यांग महिला हैं जिन्होंने एवरेस्ट को फतेह किया है। हाल ही में नेपाल के कामी रीता शेरपा ने रिकॉर्ड 26 बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की है। कैंटर कुल 16 बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करने वाले पहले गैर नेपाली बने हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भारत में 2021-22 में किस देश से सबसे ज़्यादा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश आया है? तो इसका सही आंसर है सिंगापुर। बात करें प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की, तो जब कोई एक कंपनी किसी विदेशी कंपनी में निवेश करके उसके कम से कम 10% शेयर में हिस्सेदारी ले लेती है तो इसे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कहते हैं। इसको और सरल शब्दों में समझें तो ये एक इंडिया की कंपनी है ए और ये है अमेरिका की कंपनी बी। जब ये इंडिया की कंपनी अमेरिका की कंपनी में निवेश करके इसके कम से कम 10% शेयर को खरीद लेगी तो कहा जाएगा कि इंडिया ने अमेरिका में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश किया है। बात करें भारत में 2021-22 में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कितना आया है, तो टोटल आया है तिरासी पॉइंट सत्तावन बिलियन डॉलर, जो कि अभी तक का रिकॉर्ड है। इंडिया में सबसे ज़्यादा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कर्नाटका में आया है। बात करें सिंगापुर की, तो सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर सिटी है। यहाँ की मुद्रा डॉलर है। यहाँ के प्रधानमंत्री हलीमा याकूब हैं। सिंगापुर में भारतीय राजदूत हैं पी कुमारन। आइए देखते हैं सिंगापुर का मैप। सिंगापुर एक साउथ ईस्ट एशियन नेशन है। सिंगापुर और मलेशिया को कर, अलग करता है स्ट्रेट ऑफ जोहर। सिंगापुर और इंडोनेशिया के बीच में है स्ट्रेट ऑफ सिंगापुर। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अमेरिका ने किस संगठन को डेढ़ सौ डॉलर मिलियन देने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी आसियान की। बात करें आसियान की तो आसियान की फुल फॉर्म है association of South East Asian nation. इसका स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में किया गया था। इसका मुख्यालय जकार्ता में है। इसके सचिव हैं लिम जोक होई। इसमें सदस्य देश हैं दस। बात करें यूएसए की तो यूएसए की कैपिटल है वाशिंगटन डीसी। यहाँ की करेंसी है डॉलर। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं जो बिडेन। यूएसए में भारतीय राजदूत है तरनजीत सिंह संधू। माया एंग्लो पहली अश्वेत महिला है जिनको अमेरिका के सिक्कों पर दर्शाया गया है। अमेरिका और बांग्लादेश ने करात समुद्री अभ्यास किया है। गौतम राघवन प्रमुख बनाए गए हैं व्हाइट हाउस प्रेसिडेंशियल पर्सनल्स के। अमेरिका, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और उज्बेकिस्तान नया क्वाड ग्रुप बना रहे हैं। अमेरिका ने बिल पास करके दिवाली को राष्ट्रीय अवकाश घोषित किया है। वाशिंगटन में चौथी टू प्लस टू वार्ता आयोजित की गई थी। कैथेंजी ब्राउन जैक्सन अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला जज बनी है। आइए देखते हैं यूएसए का मैप। यूएसए बॉर्डर शेयर करता है कनाडा से, मैक्सिको से। यूएसए और कनाडा के बॉर्डर पे पांच लेक पाई जाती हैं जिसे ग्रेट लेक्स के नाम से भी जानते हैं। एक है लेक सुपीरियर, दूसरी है लेक मिशिगन, तीसरी है लेक हुरिन, चौथी है लेक ईरी, पांचवी है लेक ओंटारियो। अमेरिका में रॉकी माउंटेन्स पाए जाते हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। विश्व आर्थिक मंच का वार्षिक सम्मेलन कहाँ आयोजित की जाएगी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी दावोस में। बात करें विश्व आर्थिक मंच की तो इसकी स्थापना 1971 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में है। इसके फाउंडर हैं क्लास स्वाब। बात करें हाल ही में हुई सम्मेलन और बैठक की तो पांचवी बिम्स्टेक सम्मेलन श्रीलंका में आयोजित हुई है। Gulf countries investment summit Jammu Kashmir में आयोजित हुई है। इंटरनेशनल जियोलॉजिकल कांग्रेस नई दिल्ली में आयोजित हुई है। जी सेवन कृषि मंत्रियों की बैठक जर्मनी में आयोजित हुई है। वन ओशियन समिट फ्रांस में आयोजित हुई है। कॉप ट्वेंटी सिक्स ग्लासगो स्कॉटलैंड में आयोजित हुई है। बिंग्स इंडिया 2022 हैदराबाद में आयोजित हुई है। वर्ल्ड मोबाइल कांग्रेस स्पेन में आयोजित हुआ है। Indian global forum summit Bengaluru में आयोजित हुआ है। वाटर कॉन्क्लेव असम में आयोजित हुआ है। वैश्विक आयुष निवेश और नवाचार सम्मेलन गांधीनगर में आयोजित हुआ है। कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव इंडिया में आयोजित हुआ है। स्मार्ट सिटीज स्मार्ट अर्बनाइजेशन सम्मेलन सूरत में आयोजित हुआ है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में किसे विलियम ई कॉल्बी अवार्ड से नवाजा गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बीस्ले मॉर्गन को। इनको यह अवार्ड इनकी बुक द हार्डेस्ट प्लेस के लिए दिया गया है। William E Colby award literature के क्षेत्र में दिया जाता है। बात करें हाल ही में लिटरेचर में दिए गए अवार्ड्स की तो अब्दुल रज्जाक गुरना को 2021 का नोबेल प्राइज दिया गया है लिटरेचर में। दामोदर माउजे को 2021 का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है। एम मुकुंदन को जेसीबी प्राइज 2021 दिया गया है दिल्ली असोली लोकी बुक के लिए। डेमन गलगट को मैन बुकर प्राइज 2021 दिया गया है द प्रॉमिस बुक के लिए। डेविड डियोप को इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2021 दिया गया है। शरद पगारे को व्यास सम्मान 2022 दिया गया है।
मधु कंकरिया को बिहारी सम्मान दिया गया है। चंद्रभान ख्याल को उर्दू भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। रामदर्श मिश्रा को सरस्वती सम्मान दिया गया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। हर वर्ष विश्व मेट्रोलॉजी डे किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 20 मई को। इस बार की थीम है metrology in the modern era. 20 मई को एक और दिन मनाया जाता है, वो है विश्व मधुमक्खी दिवस। बात करें मई के महत्वपूर्ण दिनों की, तो एक मई को विश्व श्रम दिवस और विश्व लाफ्टर दिवस मनाया जाता है। दो मई को विश्व टूना दिवस मनाया जाता है। तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस और विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। चार मई को कोयला खनिज दिवस और अंतर्राष्ट्रीय फायर फाइटर दिवस मनाया जाता है। सात मई को विश्व एथलेटिक्स दिवस मनाया जाता है। आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस और विश्व थैलेसीमिया दिवस मनाया जाता है। ग्यारह मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है। बारह मई को इंटरनेशनल नर्स डे और इंटरनेशनल प्लांट हेल्थ डे मनाया जाता है। चौदह मई को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। सोलह मई को नेशनल डेंगू डे मनाया जाता है। सत्रह मई को वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे मनाया जाता है। अट्ठारह मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया जाता है। चलते हैं अपने 21 मई 2022 के रिवीजन्स पे। उत्तर प्रदेश का पहला जनजातीय संग्रहालय कहाँ खोला गया है? तो इसका सही आंसर है बलरामपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक ने किस राज्य के श्रेष्ठ जी परियोजना के लिए साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर देने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य भारत के पहले राज्य स्वामित्व वाला OTT platform C space launch करेगा? तो इसका सही आंसर है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला वादनगर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसका सही आंसर है गांधीनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल लैंड आउटलुक रिपोर्ट 2022 में पाकिस्तान समेत कितने देशों को सूखा प्रभावित बताया गया है? तो इसका सही आंसर है तेईस देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ ने पिछले तीस वर्षों में पहली बार किस देश में वाइल्ड पोलियो वायरस के आउटब्रेक की पुष्टि की है? तो इसका सही आंसर है मोजाम्बिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ मिलकर स्टार्टअप ब्रिज बनाया है? तो इसका सही आंसर है यूएई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारत का पहला dental health insurance plan launch किया है? तो इसका सही आंसर है पीएनबी मेटलाइफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका सही आंसर है निखत जरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मधुमक्खी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर है बीस मई। आप लोगों से कल का सवाल था, प्रतिबंधित पदार्थ का इस्तेमाल करने के लिए भारत के किस खिलाड़ी को अस्थायी रूप से निलंबित किया गया है? तो इसका सही आंसर है कमलप्रीत कौर। आप लोगों के लिए आज का होमवर्क है, विश्व की पहली प्लांट आधारित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का निर्माण किस देश ने किया है? इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। आज के क्लास की pdf की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आपको आज के क्लास से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन या डाउट है तो आप हमारे Instagram अकाउंट पे मैसेज कर सकते हैं। Instagram अकाउंट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ अपनी इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको हमारी आज की यह क्लास पसंद आई होगी और डेली ऐसे ही नॉलेजफुल currentaffairs को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।